Welcome and good evening all. आज One word substitution में हम जो पांच वर्ड्स देखेंगे, इनमें पहला वर्ड है ओमनी प्रेजेंट, दूसरा ओमनीसिएंट, तीसरा ओपेक, चौथा ऑप्टिमिस्ट, पांचवा ओरेटर। पहले इन सबका प्रोनाउंसिएशन लिख देता हूं। इससे पहले को बोलते हैं ओमनी प्रेजेंट। ओमनी प्रेजेंट की आप हिंदी देख रहे हैं, इसकी हिंदी है सर्वव्यापी। दूसरा है ओमनीसिएंट। ओमनीसिएंट की जिधर ओमनी होता है ना, वहां पे सर्व शुरू में लगा देते हैं, ओमनीसिएंट मतलब सर्वज्ञानी। तीसरा है ओपेक, इसको ओपेक मतलब अपारदर्शी, इसको बोलते हैं ऑप्टिमिस्ट। ऑप्टिमिस्ट की हिंदी होती है आशावादी। इसको बोलते हैं ओरेटर, हिंदी होती है वक्ता। तो पांचों का प्रोनाउंसिएशन लिख दिया है। Omnipresent, being present everywhere, everywhere मतलब सभी जगह, सर्व सभी जगह या सभी सर्वत्र कह लीजिए, सभी जगह। प्रेजेंट मतलब व्याप्त चाहे उपस्थित, और बीइंग मतलब होना, तो हर जगह प्रेजेंट होना तो क्या होगा, सर्वत्र व्याप्त, क्या बोलेंगे, सर्वव्यापी, इसको बोलते हैं ओमनी प्रेजेंट। प्रेजेंट जैसा वर्ड यहाँ पे है इसी को उधर ले लिया गया है और सर्वत्र के लिए सभी जगह के लिए ओमनी कर दिया गया है। ओमनी मतलब सर्व होता है। फिर है ओमनीसिएंट। ओमनीसिएंट मतलब नोइंग एवरीथिंग, जिनको सब कुछ की जानकारी होती है उनको बोलते हैं ओमनीसिएंट, सर्वज्ञानी। तो यहाँ पे याद रखना पड़ेगा, ओमनी का स्पेलिंग आप सबको याद रहेगा, सीएंट का स्पेलिंग याद रखिएगा, जिस तरह से पढ़ रहे हैं वैसा ही इसका स्पेलिंग भी है, ACIENT, scient, omniscient. फिर है थर्ड वर्ड ओपेक। ओपेक होता है अपारदर्शी। अपारदर्शी फिजिक्स में पढ़ा होगा, जिस वस्तु से प्रकाश आर पार नहीं गुजरता है उसे अपारदर्शी बोलते हैं। उसी को इंग्लिश में लिखा है not allowing the light to pass, light को गुजरने नहीं देना, ये कहलाता है अपारदर्शी। अपारदर्शी का आप इसका ट्रांसपेरेंट होता है, ट्रांसपेरेंट इसका ऑपोजिट होता है, हिंदी में हो जाएगा पारदर्शी। तो ये आप याद रखेंगे अपारदर्शी का ट्रांसपेरेंट। उसके बाद है ऑप्टिमिस्ट मतलब आशावादी। ऑप्टिमिस्ट का मतलब क्या होता है, जैसे आप सब एग्जाम्स की तैयारी करते हैं तो कुछ लोग कहते इसलिए पढ़ते हैं कि ठीक है मैं पढ़ता हूँ, कहीं ना कहीं तो काम करेगा, निकलेगा ही, आज नहीं तो कल निकलेगा। दूसरे सोचते हैं कि छोड़ो इस हार्ड है छोड़ देते हैं, ये नहीं आएगा, किस लिए पढ़ना, इतना तो पढ़ ले, एक नहीं पढ़ने से क्या होता है, ये सब बोलते हैं ऑप्टिमिस्ट नहीं होना, और जो कहते हैं कि नहीं कहीं ना कहीं हेल्प करेगा, आएगा ही, मैं क्यों छोड़ दूं, इसको बोलते हैं ऑप्टिमिस्टिक। ऑप्टिमिस्ट का उल्टा होता है पेसिमिस्ट, PESSIMIST। तो पेसिमिस्ट, ऑप्टिमिस्ट की हिंदी आशावादी, तो यहाँ पे आशा की निराशा, निराशावादी। तो पेसिमिस्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे आई है ये, आप इसे भी ध्यान रखेंगे। अब इंग्लिश में देखते हैं इसका ग्रुप ऑफ वर्ड क्या दिया है। One who looks at the bright side of things, मतलब जो भी मुद्दे होते हैं उनके ब्राइट साइड में देखते हैं, उसके पक्ष की तरफ देखते हैं, विपक्ष की तरफ नहीं देखते हैं, तो उनको बोलते हैं, उस तरह के आदमी को बोलते हैं ऑप्टिमिस्ट। मतलब धनात्मक सोचते हैं, धनात्मक विचार रखते हैं, उनको बोलते हैं ऑप्टिमिस्ट। जो धनात्मक विचार नहीं रखते उन्हें बोलते हैं पेसिमिस्ट, निराशावादी। फिर है फिफ्थ नंबर और सीक्वेंस में 125th number, orator मतलब वक्ता। ओरेटर किसे कहते हैं? जो बहुत अच्छा से भाषण वगैरह देते हैं उनको बोलते हैं orator. One who is good at making public speeches, जो पब्लिक स्पीचेज बहुत अच्छा से करते हैं उनको बोलते हैं ओरेटर। यहाँ मेकिंग है तो मेकिंग मतलब भाषण देना, यहाँ ध्यान रखेंगे। तो इस तरह से आज के 5 वर्ड्स, पहला ओमनी प्रेजेंट सर्वव्यापी, बीइंग प्रेजेंट एवरीवेयर, दूसरा ओमनीसिएंट सर्वज्ञानी, नोइंग एवरीथिंग, तीसरा ओपेक अपारदर्शी, not allowing the light to pass, इसका उल्टा ट्रांसपेरेंट याद रखेंगे। चौथा ऑप्टिमिस्ट आशावादी, one who looks at the bright side of things, इसका अपोजिट आप पेसिमिस्ट निराशावादी याद रखेंगे। और लास्ट वर्ड ओरेटर वक्ता होता है, one who is good at making public speeches. तो आज इतना ही, thanks lot.